Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने जा रहे हैं ट्वेंटी फोर सितंबर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड शिफ्ट में कैसे क्वेश्चंस थे, क्वेश्चंस का लेवल क्या था और किन बातों का ध्यान रखना है आपको जिनका भी एग्ज़ाम ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स को है। सो बेसिकली रीजनिंग में पहले से थोड़े से अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं, मतलब बाईस क्वेश्चन आप ईजिली कर लोगे, पर दो तीन क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसको मतलब थोड़ा टाइम दे करके बनाना पड़ेगा, या फिर अगर आप टाइम शुरू से अच्छा मैनेज करते हो तो लास्ट में इनको दो तीन मिनट दे करके बना सकते हो। एनालॉगी के क्वेश्चंस थोड़े से टफ आ रहे हैं, क्लासिफिकेशन के क्वेश्चंस थोड़े से ट्रिकी आ रहे हैं, उनको आपको टाइम देना पड़ेगा, मतलब वो ऐसे नहीं है कि फर्स्ट गो में बन जाए, उनको आपको सेकंड गो में बनाना पड़ेगा। सो क्लॉक और कैलेंडर के क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं, किसी भी शिफ्ट में ये क्वेश्चंस नहीं देखे गए हैं, तो इनको आप अवॉइड करना और टाइम शुरुआत से अच्छे से मैनेज करना ताकि लास्ट में आप जो भी क्वेश्चंस छोड़े हो सेकंड गो के लिए उनको भी अच्छे से टाइम दे करके बना सको। आप रीजनिंग में अगर तेईस चौबीस करते हो तभी आप बाकियों से आगे हो गए, क्योंकि इक्कीस बाईस तो हर कोई कर ले रहा है, ठीक है। अब आते हैं मैथ्स में। मैथ्स के क्वेश्चन सत्रह अठारह उन्नीस तक मतलब ईजी आ रहे हैं, थोड़े सा डिफ़िकल्ट मॉडरेट लेवल के कह सकते हो आप, तीन चार आ रहे हैं। पहले इससे अच्छे लेवल के, मतलब पहले इस पहले से ज़्यादा अच्छे लेवल के क्वेश्चन अभी आ रहे हैं, इधर के शिफ्ट में देखा जा रहा है। और टफ या कैलकुलेटिव आप कह सकते हैं, दो तीन क्वेश्चन हैं ऐसे जिसमें भी आपको मतलब कि पहले से टाइम मैनेजमेंट करते हो तो उनकी कैलकुलेशन करके भी आप उनके सॉल्यूशन निकाल सकते हो। सो यहाँ पे खेल सिर्फ टाइम मैनेजमेंट का है, अगर आप टाइम मैनेज अच्छे से करते हो तो ये क्वेश्चंस भी आपसे बन जाएंगे जो बाकियों से नहीं बने हैं, ठीक है। अब आते हैं इंग्लिश पे। तो इंग्लिश के क्वेश्चंस थोड़े से टफ आ रहे हैं पहले के मुताबिक, प्रीवियस ईयर ही है बट टफ है थोड़े से, मतलब पहले क्या ऐसा थे ना कि आपने प्रीवियस ईयर कर रखा है तो आपसे यू बन जाएंगे, पर अभी क्या ऐसा है कि आपको थोड़े से ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, मतलब कि एक बार में पढ़ने पे आपको समझ ना आए ऐसा भी हो सकता है। तो पैनिक नहीं करना है, वो सबके लिए टफ होगा, सिर्फ आपके लिए नहीं होगा। एरर भी थोड़ा सा मुश्किल आ रहा है, क्लोज टेस्ट भी थोड़ा सा आपको समझने में प्रॉब्लम हो सकता है, पी क्यू आर एस दो तीन आ रहे हैं और थोड़े सा डिफ़िकल्ट भी है, तो इसमें आपको टाइम थोड़ा सा देना पड़ सकता है क्योंकि आपको एक बार पढ़ के समझ में नहीं आएगा कि कौन सा सेंटेंस किधर लगेगा। तो बेसिकली यहाँ पे भी आपको टाइम ही देना है, तो हर जगह टाइम का ही बात आ रहा है, मतलब कि आपको टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छे से करना है। ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है कि किसी एक क्वेश्चन में स्टक होकर रह जाना है। टाइम सबको प्रॉपर देना है, जिस जिस क्वेश्चन पे जितनी नीड है उतना ही देना है। अगर लग रहा है कि ये इससे ज़्यादा टाइम मांग रहा है तो फिर उस क्वेश्चन को छोड़ देना है सेकंड गो के लिए, और सेकंड गो में भी उसको लास्ट में देखना है। जब आपको पता है कि ये क्वेश्चन मैंने बहुत टाइम लेके बनाया फिर भी नहीं बना, तो उसको सेकंड गो में भी लास्ट में देखना है, ये नहीं कि सेकंड गो में फर्स्ट में लेके बैठ गए, अदरवाइज़ वो आपका फिर से उतना ही टाइम कंज्यूम करेगा और बाकी क्वेश्चंस जो आपने सेकंड गो के लिए छोड़ रखा होगा वो भी आपसे नहीं हो पाएगा। जीएस के क्वेश्चंस भी पहले से टफ आ रहे हैं, आप इसमें कह सकते हो कि SAFE ATTEMPT दस बारह रहेंगे क्योंकि उसे आर्ट कर पाना थोड़ा सा डिफिकल्ट है अभी के लिए। तो पॉलिटी के क्वेश्चंस दो तीन देखे गए हैं, आर्टिकल वगैरह आप अच्छे से करके जाओगे तो हो सकता है कि आप थोड़े से अच्छे कर लो।
तो क्या करना है आपको, किन बातों का ध्यान रखना है मैं वो बताती हूँ। टाइम मैनेजमेंट आपको बहुत अच्छे से करना है, किसी भी क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम नहीं देना है, फास्ट करना है कैलकुलेशंस। जहाँ भी लग रहा है कि हाँ इस इस क्वेश्चन में बस कैलकुलेशन है, ज़्यादा कुछ है नहीं, तो उस क्वेश्चन में ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं, जल्दी जल्दी कैलकुलेशन आपको करना है और करेक्ट करना है, ये भी ध्यान रखना है। ये नहीं कि जल्दबाजी में आप गलत करके बैठ जाओ, वरना बना तो लिए पर गलत बनाए तो क्या ही फ़ायदा हुआ। और अगर आपको दिख रहा है कि ज़्यादा कैलकुलेशन है तो उसको भी बात के लिए रखो, क्योंकि आपको पता है कि कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा है इस क्वेश्चन में और इतना कैलकुलेशन करने में मेरे को एक से डेढ़ मिनट लग जाएगा, तो उसको भी आप फर्स्ट गो में मत करना, बात के लिए रखना उसको। उसके बाद अगर किसी क्वेश्चंस में ऐसा होता है कि आपको फिफ्टी फिफ्टी चांस लग रहा है कि ये दोनों में से एक हो सकते हैं, अगर मैथ्स में मान लो कि ऑप्शंस बहुत करीब करीब है और कैलकुलेशन बहुत टफ है, तो फिर आपको लग रहा है कि इन दोनों में से हो सकता है, तो वहाँ पर भी जितना अप्रॉक्सीमेट कर सकते हो उतना कर लेना। उसके बाद भी बहुत ज़्यादा चांसेस मतलब लग रहा है sixty seventy, sixty sixty forty कि ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता, तो वहाँ पे आप चांस ले सकते हो अगर आपने ज़्यादा अटैम्प्ट कर रखे हैं और एक्यूरेसी के साथ कर सके कर कर लिए हो तभी, अदरवाइज़ आपको नहीं करना। मान लो आपके अटैम्प्ट्स कम है ऑलरेडी, एक्यूरेसी भी अच्छी नहीं जा रही है, तो रिस्क नहीं लेना है, और अच्छी आ रही है तो आप रिस्क ले सकते हो। और इंग्लिश वगैरह में भी ऐसा होता है बहुत बार कि आपको श्योरली नहीं पता होता कि कौन सा ऑप्शन होगा, दो में फंस जाते हो, तो वहाँ पर भी सेम रूल फॉलो होगा। अगर आपको लग रहा है कि इस पर ज़्यादा चांस है सिक्सटी फोर्टी या सेवेंटी थर्टी का है, तो फिर आप कर सकते हो। फिफ्टी फिफ्टी लग रहा है तो भी अगर कम चांस है, आपकी एक्यूरेसी सही नहीं है, तो वहाँ अवॉइड करें। फिर पैनिक नहीं करना है आपको, क्वेश्चन टफ है, कैलकुलेटिव है, तो सबके लिए सब उस क्वेश्चन में फंसेंगे, सिर्फ आप नहीं फंसोगे। आप कर क्या सकते हो उन क्वेश्चंस में, सिर्फ इतना ही कर सकते हो कि आप टाइम मैनेज करके चलो, लास्ट में अगर टाइम बचेगा तो आप उन क्वेश्चंस को देख सकते हो। तो पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, टफ है तो सबके लिए है, बस टाइम मैनेजमेंट सही से करो। बाकी all the best for your exam. पच्चीस और छब्बीस को जिनका भी एग्ज़ाम है वो इन बातों का ध्यान रखें। आई होप आपका एग्ज़ाम अच्छा गया होगा जिनका चला गया, और जिनका होने वाला है उनको all the best. So thanks for watching and subscribe my channel. Bye bye.